सरोजेंद्र सुनात्नी में समस्त श्रधालू प्रबुद्ध जनों का स्वागत है। हम सुन रहे हैं श्री परम हंस योगा नंद जी की आत्म कथा श्री योगी कथा मुलत। और अभी तक की कहानी में हमने सुना कि परम हंस जी अपने गुरू के आश्रम में श्री राम पूर जाकर रह रहे हैं। अब आगे की कथा सुनते हैं। मेरे गुरू अपने पूरुश और इस्त्री शिश्यों को अपनी संतान मान कर उनसे खुल कर मिलते थे। उनकी आत्मा की समानता को जानते हुए वे उनमें कोई भेद नहीं करते थे और कोई पाक्षपात नहीं दर्शाते थे। वे कहते थे नीन में किसी को यह पता भी नह खारण कर लेने से कोई पुरुष इस्त्री नहीं बन जाता उसी प्रकार आत्मा इस्त्री या पुरुष का रोप धारण कर लेने पर भी आपरिवर्तित ही रहती है। आत्मा इश्वर का निर्विकार निर्गुन प्रति रूप है श्री युक्तेश्वर जी इस्त्री को पुरुष के अध़ पतन का कारण नहीं मानते थे और ना कभी इस्त्रीयों को टालने का प्रयास करते थे वे कहा करते थे कि इस्त्री को भी पुरुष आकर्शन के क्यों कहा है श्री युक्तेश्वर जी ने तीखे स्वर में कहा न व्यूव वस्था में कोई लड़की उसकी मना शांति में बाधक सिद्ध हुई होगी आनिता वह श्री को नहीं बलकि अपने आत्म सैयम की अपूनता को दोज देता यदि किसी आगंतुक ने विकार मई बातो का संकेत भी देने वाली कोई कहानी आश्रम में बताने की ध्रश्टता कर ही दी तो कुर्देव उसकी और से ध्यान हटा कर मौन हो जाते थे वे शिश्यों से कहते सुन्दर चेहरे के उत्तेजक चाबू के प्रहार अपने उपर मत होने दो इन रियों के दास जगत का आनंद कैसे ले सकते हैं जब वे वासना के कीचड में रेंगते रहते हैं तो जगत के सोक्ष्म रसों का आनंद उनकी पकड में आता ही नहीं वासनाओं में आसक्त मनुश्य का विवेक हो जाता है उसे अच्छे पुरे का भेद भी पता नहीं चलता माया जनित काम वासना से बचने की इक्षा करने वाले शिश्यों को श्री युकतेश्वर जी से धहरेपून एवं समझदारी से ओत प्रोत मार्व दर्शन मिलता था वे कहते थे जिस प्रकार भूग का एक यथार्थ उद्देश है परन्तु लोलुपता का नहीं उसी प्रकार काम प्रवति को भी प्रकृति ने केवल प्रजाति के प्रवर्थन के लिए ही बनाया है कभी त्रप्त ना हो सकने वाली वासनाओं को जगाने के लिए नहीं अपनी गलत एक्षाओं को अभी ही नश्ट कर दो अनिता स्थूल शरीर छूट जाने के बाद भी सोक्षम शरीर में वे तुम्हारे साथ चिप की रहेंगी शरीर को रोग पाना भले ही कठिनो पर मन में निरंतर विरोत करते ही रहना चाहिए यदि प्रलोभन निश्टुरता पूरवक तुम पर आक्रमन करे तो साक्षी भाव से उसका विशलेशन करके अदम में एक्षाशक्ति के द्वारा उस पर विजय प्राप्त करो प्रतेक प्राकर्तिक वासना पर विजय प्राप्त की जा सकती है अपनी शक्तियों को बचा कर रखो विशाल समुद्र के समान बनो जिसमें इंद्रियों की सब नदियां चुप चाप विलीन होती चली जाए प्रते दिन नई शक्ति के साथ जाकती वासना है तुम्हारी आंत्रिक शांती को सोक लेंगी ये वासनाएं जलाशे में बने छिद्रों के समान हैं जो प्राण मूलक जल को विश्या सक्ति के रेगिस्तान में नश्ट होने के लिए बहा देते हैं मनुशिक को बादिक करने वाला कूवासनाओं का शक्ति शाली आवेग उसके सुख का सबसे बड़ा शत्रू है आत्म सेयम के सेंग बनकर संसार में विच्रण करो इंद्रिये दूरबलताओं के मेड़कों की लाते खाकर इधर से उधर लुड़कते मत रहो सच्चा सादक अंतता नैसरकिक वासनाओं की विवश्ता से मुक्त हो जाता है मानवीस ने की अपनी आवश्यक्ता को वह उस इश्वर की लालसा में बदल देता है जो एक मात्र प्रेम है क्योंकि वह सर्वव्यापी है श्री युक्तेश्वर जी की मातु श्री काशी के राणा महल मुहले में रहती थी जहां मैं अपने गुरू से मिलने प्रथमबार गया था वे करुणा मैं और दयालू थी परन्तु सुनिस्चित मतो की भी थी एक दिन मैं उनकी बालकनी में खड़ा मा बेटे को वारता लाप करते देख रहा था अपनी शांत तरक संगत पदद से श्री युक्तेश्वर जी उन्हें कोई बात समझाने का प्रयास कर रहे थे परन्तु वे उसमें सफल होते प्रतीत नहीं हो रहे थे क्योंकि माता जी ज आट खाय बालक की तरह श्री युक्तेश्वर जी आगे एक भी शब्द मुझे निकाले बिना चुप चाप वहां से हट गए मा के अनुचित परताओं में भी उनके प्रती श्री युक्तेश्वर जी का महान आदर देखकर मैं गदगद हो गया माता जी उन्हें केवल अपन असाधार और स्वभाव पर प्रकाश पढ़ रहा था अंदर से विनाम्र परंधु पाहर से फावलात एक बार सांसारिक संबंदों को तोड़ लेने के बाद सन्यास धर्म स्वामियों को संसार से किसी प्रकार का संबंद बनाये रखने की अनुमती नहीं देता ग्रहस्तों के लिए अनिवार्य माने जाने वाले परंपरागत पारिवारिक धार्मिक विदी सन्यासी संपन्य नहीं कर सकते, फिर भी प्राचीन सन्यास आश्रम का नव निर्मान करने वाले आदी शंकराचारेजी ने इन नियमों की उपेक्षा की थी, अपनी पूजी और प्रिय माता के स्वर्गवास के बाद उन्होंने हाथ उपर उठा कर अग्नी का आवहान किया और उसमें से प्रकट हुई डिव्य अग्नी शिखा से अपनी माता का दाह संसकार किया, श्री युक्तेश्वर जी ने भी इन नियमों की उपेक्षा की पर शंकराचारे से कम चमतकारी धंग से, जब उनकी माता का स्वर्गवास हुआ तब उन्होंने पवेत्र गंगा तड़ पर उनकी अंतेष्ट की व्यवस्था की और क्रहस्त परंपरा के अनुसर अनेग प्र करने के लिए बनाए गए थे शंकराचारे और श्री युक्तेश्वर जी ने अपना संपून अस्तेतो विराट निराकार ब्रह्म में विलीन कर दिया था, उन्हें अपने बचाओ के लिए किसी नियम की आवश्यक्ता नहीं थी, कभी-कभी सिद्ध पुरुष केवल यह दर नियम के बंधन में नहीं है, श्री युक्तेश्वर जी शास्त्रों के अत्रिक्त अन्ने कोई पुस्तक शायधी कभी पढ़ते थे, फिर भी वे नवीन्तम वैज्यानिक अविश्कारों तथा ज्यान के वेभिनक्षेत्रों में हुई प्रगती से सदाही पून परचित रहत वे वारतालाप में अत्यंत निपुण थे और आश्रम में आने वाले अतितियों के साथ असंख विश्यों पर विचारों के आदान प्रदान में आनंद लेते थे, मेरे गुरू की हाजिर जवाबी और मनह पूर्वक हसने के उनके धंग से प्रतेक चर्चा में जान आ जाती थी, वे प्राया गंभीर तो रहते थे पर कभी उदास नहीं होते थे, वो कहते थे याद रखो ईश्वर को पाने का अर्थ होगा, सभी दुखों का अंत जो अनेकानेक, दार्षनिक, प्राध्यापक, वकील और फैक्यानिक आश्रम में आते रहते थे, उनमें पहली बार आ गमंड भरी मुस्कान या मनुरंजित सहिशुनता की उनकी द्रश्टी से यही प्रकट होता था कि उन नवा गंतुकों को सदाचार के कुछ नीरस उपदेशों के अत्रिक्त और किसी बात की अपेक्षा नहीं थी श्री युक्तेश्वर जी के साथ चर्चा करने के बाद और य साधारा नक्तिया मेरे कुर्देव अतितियों के साथ नम्र और इसने पोंड बरताओ करते वे मन को प्रसन करने वाले धंक से उनका हार्दिक स्वागत करते परन्तु कटर एहंकारियों को कभी कभी गहरा आघात भी लगी जाता था उन्हें कुर्देव की या तो ठंडी पेक्षा या फिर ओग्रविरोत का सामना करना पड़ता बर्फ या लोहा एक बार एक विख्यात रसायन शास्ती श्री युक्तेश्वर जी के साथ तर्क युद्व में भीड़ गये ये महाश्य इश्वर के अस्तित्यों को इसी लिए सुईकार नहीं कर रहे थे कि को इसका कोई स्पष्टी करण नहीं मिल रहा है गुर्देव की द्रश्टी कठोर हो उठी थी अब मैं आपको एक नया प्रयोग पताता हूं 24 घंटों तक अपने विचारों का परिक्षण कीजे तब आपको इश्वर की अनुपस्थित पर विसमें नहीं होगा एक गणमान पंडित को भी इसी प्रकार का धका लगा या तब हुआ जब वे पहली बार आश्रम आये थे दीवारे गूंज रही थी जब ये महाश्य महाभारत उपनिश्टों और शंक्राचारी के भाशों के परिक्षेद पर परिक्षेद सुनाते जा रहे थे मैं आपको सुनने के लि मैं अथिती महदे से आधर युक्त दूरी बनाए अपने कोने में पालती मार कर बैठा था गुर्देव के शब्दों से हसी के मारे मेरे बेट में बल पढ़ने लगे परन्तु आप अपने वयक्तिक जीवन से कौन सी मौलिक व्याक्या प्रिस्टुत कर सकते हैं किस शास्त् फोन की तरह दूसरे मनुश्यों के शब्दों का केवल यांद्रिक उचारान करके संतोष्ट हैं मैं हार गया पंडिजी की अकुलाहट हा सिप्रत लग रही थी मुझे कोई आंद्रिक अनुभूती नहीं है जीवन में शायद पहली बार पंडिजी की समझ में आ गया कि पु अत्यदिक गंद आती है गर्व खंडित पंडिजी के वहां से चले जाने के बाद गुर्देओं ने कहा ये लोग समझते हैं कि बौधिक व्यायाम से तत्व ग्यान बन जाता है चाहे बाहक्रतियों की आपक्वता हो या अंता परिशकारक अनुशाशन हो इन दोनों से ही इ उपदेशों में व्यक्त करते रहते थे विस्तरत शब्द ग्यान को ही ग्यान मान लेने की भूल मत करो वे कहते यदि एक समय पर एक ही श्लोक को लेकर धीरे धीरे आत्मसात किया जाये तो धर्मशास्त्र आंत्रिक अनुभूति की जिग्यासा जगाने में लापकारी हो सकत हैं आने था निरंतर बौधिक अध्यन से मिथ्या भिमान जूटा संतोष और अपरिपक्व ग्यान से अधिक कुछ भी प्राप्त नहीं होता शाश्त्रों के अध्यन का अपना एक अनुभू श्री युकतेश्वर जी ने बताया था स्थान था पूर्वी बंगाल के एकवन में स्थित आश्रम जहां उन्होंने एक विख्याद गुरू श्री डबरू बल्लव की पदती का अवलोकन किया उनकी पदती जो सरल भी थी और साथ ही कठिन भी प्राचीन भारत में प्रयोग में लाई जाती थी डबरू बल्लव ने उस एकांध तपोवन में अपने शिश्यों को अपने पास बिठा लिया था पावन श्रीमत भगवत गीता की पुस्त के उनके सामने खुली थी वे लोग आधे घंटे तक एक श्लोग को स्थिर द्रश्टी से देखते रहे फिर उन्होंने आखे बंद क कहा अब याश लोग तुम लोगों की समझ में आ गया जी गुरते हो शेश्य मंडेली में से एक ने यह उत्तर देने का साहस कर लिया नहीं पूरी तरह से नहीं उस आध्यात्मिक प्राण को पैचानने की चेश्टा करो जिसने इन शब्दों को शत शत वर्षों से भारत को नव जीवन प्रदान करने की शक्ती दी है फिर एक घंटे तक मौन चिंतन चला तत पश्चात गुरू ने शिश्यों को छुट्टी दे दी और श्री युकतेश्वर जी की और मुड़कर उन्होंने का आपको भगवत गीता का ज्यान है नहीं माराज मैं उसे ठीक से समझ न आशिरवात देने की मुद्रा में मुस्कुराए यदि शास्त्र संपदा के बाह प्रदर्शन में ही कोई व्यस्तर है तो अमूल रतनों के लिए अंतर में डूपकी लगाने का समय ही कहां भजता है च्री युकतेश्वर जी स्वयम अपने शिश्यों को भी इसी एकागरता क की तीवर पददी से अध्यन कराते थे ज्यान आखों से नहीं अनु परमाणों से आत्मसात किया जाता है वे कहते जब सत्य का तुम्हारा ज्यान केवल तुम्हारे दिमाग में न रहकर तुम्हारे संपूर्ण अस्तितों में समा जाएगा तभी तुम उसके अर्थ के बार करते थे विशियों ने केवल एक वाक में ऐसा गहन अर्थ भर रखा है कि उस पर भाश करने वाले पंडित योग युगांतर से उसी में व्यस्त है वे कहते अंतहीन साहितिक वादविवाद प्रमादी मन का लक्षण है इस विचार से अधिक शेगरता से मुक्त दिलाने वा बुद्धिवादी का लक्ष शायद ही कभी इश्वर होता है उसे विद्यालंकर शब्द आडंबर ही अधिक भाता है उसका एहंकार इसी में त्रप्त हो जाता है कि वह इतने कहन पांडित को समझ सकता है जिन लोगों में अपनी धन संपति का या सामाजिक मान मर्यादा का अहम भाव होता था उनके साथ यह संभावना सदा ही बने रहती थी कि गुर्देयों के सानिते में आने पर उनकी विविद संपताओं में विनमरता धन भी जोड़ जाए एक बार पुरी में सागर तट पर इस्थेत उनके आश्रम में वहां के एक मजिस्ट्रेट मिलने आए यहां मजिस्ट्रेट महोदे अपनी निष्ठुरता के लिए जाने जाते थे और हमें आश्रम से बेदखल करना उनके पूर्ण अधिकार में था मैंने गुर्देयों को इस तथे से अवगत कराया परंतु गुर्देयों पर उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ा मजिस्ट्रेट को कोई विशेश व मात्व ना देकर वे साधरान भाव से बैठे रहे और उनके आने पर उनका स्वागत करने के लिए खड़े भी नहीं हुए किंचित अधीरता के साथ मैं दरवाजे के पास बैठ किय श्री युकतेश्वर जी ने मुझसे मजिस्ट्रेट के लिए कुर्सी लाने को भी नहीं कहा अता उन्हें लकडी के एक दिब्बे पर बैठ कर ही संतोश करना पड़ा अपने पद की गरिमा के अनुसार स्वागत किये जाने की उनकी किसी भी आशा की पूर्थी नहीं हुई आध्यात्मिक चर्चा आरम भूई मजिस्ट्रेट महोदे शास्त्रों का अर्थ बताने में गल्तियां पर गल्तियां करते गए और जैसे जैसे गल्तियां करते जाते थे वैसे वैसे उनका क्रोध बढ़ता गया आप जानते हैं कि मैं M.A. की परिक्षा में प्रथम आया था उनकी बुद्धी जवाब दे चुकी थी पर चिलाना उन्हें अब भी आता था मजिस्टेट महोदे आप भूल रहे हैं कि यह आपकी अदालत का कमरा नहीं गुर्देवने शान भाव से का आपकी बचकानी बातों से तो यही लगता है कि आपका विद्यार्थी जीवन कोई विशेश प्रतिभावन नहीं रहा और वैसे भी यूनिवर्स्टी की डिग्री का वैदिक ज्यान के साथ कोई समन नहीं है संत अकान्टेंटों की भाती प्रतिवर्ष समोह में नहीं निकलते कुछ देर तो मजिस्टेट महोदे सतब्दर अगर फिर दिल खोल कर हसने लगे पहली बार किसी दैवी मजिस्टेट के साथ मेरा सामना हुआ है उन्होंने कहा ब लाहडी महाशे की तरह ही श्री युक्तेश्वर जी ने भी अनेक अफसरों पर सन्याज ग्रहन के एक्षोक अपरिपक्व शिश्वों को उससे परावरत किया ये दोनों ही गुरु कहते थे इश्वारा नुभूति का अभाव होते हुए भी गेरुआ वस्रधारन करने का अ जगति के अलावा और किसी बात का कोई माह तो नहीं है और उसके लिए क्रियायोग का उपयोग करो किसी व्यक्ति को योग या आयोग ठहराने के लिए संत जन एक ही अचल माप दंड को अपनाते हैं जो संसार के नेते बदलते रहते माप दंडों से सर्वता भिन है स्वयम अपनी द्रश्टी में भी इतनी पहुरंगी रहने वाली मानव जाती संतों की द्रश्टी में केवल दो वर्गों में विभाजित होती है अग्यानी जन जिने इश्वर की तलाश नहीं और ग्यानी जन जो इश्वर की तलाश में रध हैं मेरे गुरु अपनी जमीन जायदा पर कपजा कर लेने का प्रयास किया था उन सब को श्री युक्तेश्वर जी ने ध्रणता पूर्वक यहां तक कि उनके विरुद मुकदमे भी दायर करके मात दे दी इन सब दुख दाई अनुभवों से उन्हें इसलिए गुजरना पड़ता था क्योंकि वे भेच्छा जीवी गुरु नहीं बनना चाहते थे ना ही वे अपने शिश्यों पर बोज बनना चाहते थे आर्थिक स्वतंत्रता भी एक कारण थी कि मेरे प्रकर स्पष्ट वक्ता गुरु कूटनीत के छल कपड से पूर्टा अन्भिग्य थे उन गुरुओं के विप्रित जिने उनका भार व में नहीं आते थे मैंने उन्हें किसी से किसी भी काम के लिए पैसा मांगते या उसका संकेत भी करते कभी नहीं सुना उनके आश्रम की शिक्षा सभी शिश्यों के लिए ने शुल्क थी एक बार श्री रामपूर आश्रम में संबन देने के लिए अदालत का एक कर्मचारी जाया कनहाई नाम का एक्षेश और मैं उसे गुर्दियों के पास ले गए श्री युक्तेश्वर जी के प्रति उस कर्मचारी का रवया अपमान जनक था आपकी भलाई अभी सी में है कि आप अपने इस आश्रम की चाया से बाहर निकल कर जरा अदालत की सत्य निष्ठ हवा ख नहीं दोल चाटते नजर आओगे मैं उसी इरादे से उसकी और बढ़ने लगा कनहाई भी उस कर्मचारी पर चिला रहा था अरे दुष्ट तुमारी या है मत कि तुम अपनी दुष्टता को इस पवित्र आश्रम में भी ले आए कि तु कुर्दियों उस कर्मचारी के रक् कर चकित रह गया और आधरपूर्वक्षमा मांकर वहां से दुष्ट गती से चलता बना बड़ा आश्र जनक था ये देखना कि एक उग्र एक्षा शक्ति वाला सिद्ध पुरुष अंदर से इतना शांत चीतल भी रह सकता था वेदों में संत के विशे में दी गई परिभा श्री युक्तेश्वर जी पर सटीक पैट्टी थी वज्रा दपी कठोराणी म्रदूनी कुसुमा दपी अर्था जहां दया का प्रशन है वहां फूलों से भी कोमल जहां सिद्धानतों का प्रशन है वहां वज्र से भी कठोर इस संसार में सदा ही ऐसे लोग होते हैं जो प् देरे में रहने के कारण प्रकाश को सहन नहीं कर सकते, कभी-कभी कोई आदमी आकर अपनी किसी काल्पनिक शिकायत पर श्री युक्तेश्वर जी को भला बुरा कह देता, मेरे स्थित प्रग गुरु नम्रता से उसके द्वारा की जा रही अपनी निंदा सुनते और अंदर ही अंदर अपना विश्लेशन करते जाते, ये देखने के लिए कि वो जो दोशार उपन कर रहा है उसमें कहीं कोई सत्य का अंच तो नहीं, ऐसे प्रसंग गुर्देओं की अप्रतिम उप्तियों का मुझे स्मरण करा देते, कुछ लोग तूसरों के सिर काट कर स्वयम जिसने अपने आपको जीत लिया हो, वह राज विजेता से भी बड़ा विजेता है, अनेक बार मेरे मन में यह विचारा था कि यदि मेरे तेजस्वी गुरू का मन ख्याती या सांसारिक उपलब्धियों पर केंद्रित हो जाता, तो वे आसानी से समराट या विशुक को थर परा देने वाले योदा बन सकते थे, परन्तु इसके बदले उन्होंने क्रोध और एंकार के उन आंतरिक दुर्गों को धस्त करना पसंद किया, जिनके पतन में मनुश्य की चरम उपलब्धी नहित है, आज इस कथा को यही विश्राम देते हैं, अगले भाग में जानेंग विनित्र संत, यदि आपको यह प्रस्तुती अच्छी लगी हो, तो क्रप्या चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा, और वीडियो को अवश्य ही लाइक कीजेगा, और अपने मनों भावों से अवगत कराने का प्रयास मुझे अवश्य कीजेगा, कमेंट्स के द्वारा, आपक इस वीडियो में हुई मेरी कमिया, उचारण के दोशों आदि से भी परचित करा सकते हैं, जिससे मैं अपने आप में सुधार का प्रयातन करूँ, अगले अंक तक के लिए आप सभी को सादर नमन